राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का radhekrishnabhakti में। आज की इस वीडियो में मैं सर्दियों में तुलसी जी की पूजा किस प्रकार से करती हूँ ये आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए, सर्दियों में तुलसी माता की विशेष देखभाल की ज़रूरत होती है। ठंड की वजह से पत्ते झड़ने लगते हैं और तुलसी माता सूखने लगती हैं, इसलिए सर्दियों में हमें तुलसी माता की विशेष देखभाल करनी चाहिए। तो देखिए, मैं यहाँ पे हल्दी युक्त जल तुलसी माता को अर्पित कर रही हूँ, क्योंकि हल्दी जो होता है वो एंटीसेप्टिक होता है। अगर कीड़े वगैरह भी लगे होंगे तुलसी जी में तो वो ख़त्म हो जाएंगे और तुलसी माता सूखती भी नहीं है, तुलसी जी का ग्रो होता है। इसके बाद मैं हल्दी से, रोली से तुलसी जी को तिलक कर दूंगी, अक्षत अर्पित कर दूंगी और फूल अर्पित कर दूंगी। और देखिए, कभी भी तुलसी जी के गमले के अंदर प्रसाद अर्पित ना करें, इससे चींटियां बहुत ज़्यादा लग जाती है। नीचे गमले के पास ही अर्पित करें और तुलसी माता को चुनरी भी जरूर ओढ़ाएं। वस्त्र स्वरूप में तुलसी माता को कलावा समर्पित कर दूंगी। इसके बाद मैं दीप जला लूँगी और भोग प्रसाद अर्पित कर दूंगी, जल अर्पित कर दूंगी। इसके बाद मैं तुलसी माता को धूप दिखाऊंगी। अब मैं तुलसी माता की आरती कर लूँगी। आरती के बाद हाथ जोड़कर तुलसी माता से पूजा में हुई भूल चूक के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करेंगे। इसके बाद मैं तुलसी माता की परिक्रमा करती हूँ। तो रोज़ मैं तुलसी माता की पांच परिक्रमा करती हूँ। आप अपनी इच्छा के अनुसार ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं बहुत ही सरल विधि से रोज़ तुलसी माता की पूजा करती हूँ। सर्दियों में तुलसी जी को चुनरी ज़रूर ओढ़ाएं और जब भी पूजा करें जल कम अर्पित करें। अगर ज़्यादा ठंडी है तो हल्का गुनगुना जल अर्पित करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल radhekrishnabhakti को सब्सक्राइब करें। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।